इंग्लेंड की खिलाफ खेले जा रहे हैं टेस्ट मैश में अश्विन ने एक अनोका शतक लगा यह दरशल अश्विन ने इस मैश में जैसे ही जॉनिा बेस्ट्रों को आउट किया वहनों ने इंग्लेंड के खिलाफ टेस्ट क्रिकेट में использовать। अश्विन ऐसा करने वाले भारत के पहले गिंदबाज बन गए हैं इससे पहले किसी भारते गिंदबाज ने टेस्ट फ्रिकेट में इंगलेंड के खिलाफ सो विकेट हासिल नहीं किये थे इंग्लेंड के खिराफ राजी टेस्ट मैच में आकाश दीप सिंग ने अपने डेब्यू मैच पर नई गेन से भारत को गजब की शुरूबात दिलाई और इंग्लेंड के खिराफ जो रूट ने भारत के खिराफ दमदार शटक जड़ा रूट टेस्ट के एतियास में भारत के खिराफ सबसे आदा शटके पारी खेलने वाली खिराड़ी बन गए जिसमें उनके नाम 29 मैचों में 10 शटक दर्ज है रूट ने इस मामले में स्ट्रीव स्मित को पीछे चोड़ा जिन्होंने भारत के खिराफ 19 मैचों में 9 शटके पारिया खेली थी वहीं रूट टेस्ट के खिराफ सबसे दा 50 प्लस रनों की पारी खेलने के मामले में रिकी पॉइंटिंग के साथ सहीं दूरूप से पहले स्थान परें रूट ने अब तक 20 बार ये कारणामा टेस्ट प्रिकेट में भारत के खिलाफ किया है रंजी ट्रॉफी 2023-24 का सीजन अब नॉकाउट दॉर में प्रवेश कर चुका है जिसमें मुंबई की टीम अपना कॉर्टर फैनल मुकाबला बडोदा के खिलाफ अपने घरेलू मेदान पर खेल रही है पहले दिन के खेल में मुंबई की टीम ने पांच गिट के नुकसान पर 248 बना लिये थे मुंबई न अपनी पहली पारी में एक समय पे 99 के स्कोर तक 4 फिकट गवा दिये थे इसके बाद सरफरास खान के भाई मुशीर खान ने एक छोड से पारी को समान ले के साथ ना सिर्फ शतक लगाया बलकि टीम को एक मदबूत इस्तिती में लेकर भी जाने का काम किया दिन का केल खत्म होने तक मुशीर खान 216 गेंदों पे 128 रन बनाकर नाबाद केल रहे थे विमेंस फ्रीमेंड लीग के दूसरे सीजन का आगास काफी रॉमांचक अंदाज में हुआ है गद विजे था मुमबाई इंडियंस और डेली कैपिटल्स के बीच खेल गए इस मुकाबले में रॉमांच की सारी हदे पार होती हुई दिखाई दी इस मैच के आखरी गेंट पर मुमेंडियंस की टीम को जीत के लिए पांच रंच चाहिए थे और संजीवनी संजना ने छक्का लगाने के साथ टीम को चार विगिट से जीत दिला दी इस मुकाबले में डेली केपिटल्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बीस ओवर में पांच विट के नुकसान पे 171 रन बनाये थे इसके बाद नुम्मा इंडियंस ने भी बीस ओवर में इस टार्गेट को हासिल कर लिए इसमें टीम के लिए कप्तान हर्मन परीथ को और नुजरेंड के बीच 3 मैच को ये T20 सीरीज के ली जा रही है इस सीरीज में दो शुनने सा आगे चल रही ऑस्रेय टीम को तीसरे मुकाबले से पहले बड़ा जटका लगा है टीम का एक खिराडी इंजरी के करण सीरीज के आखरी मुकाबले से बाहर हो गया है ये खिराडी जीत का जश्मनाने की दौरान की होसला की मौत हो गई ये गटना बेंगलूरू के RSI क्रिकेट ग्राउंड में चल रहा है एजिस साउथ जोन टूनमेंट में करनाटका और तमिलाडू के बीच मैच के दौरान हुई इस ख़बर से भारतिय क्रिकेट जगत में मात्तम पसर ग कर लिया था तुनिल रमेश और डीव एकटेश राओ के अरद्शतकों के दम पर भारतिय पुरुष टीम ने फ्रेंडशिप क्रिकेट सीरीज के दूसरे टीट मैच में पाकिस्तान को 46 रनों से हरा दिया